हेलो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे stenographer क्या होता है। ये भाई कौन सी बला है, जब से सुना है stenographer stenographer, भाई होता क्या है stenographer, इसके बारे में इसमें विस्तृत रूप से जानकारी लेंगे। इसकी योग्यता क्या है, आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए इसका फॉर्म फिलअप करने के लिए और ये बनने के लिए। अब बात करें stenographer बनते कैसे हैं, तैयारी कैसे करनी है आपको, और सबसे इम्पोर्टेंट बात पैसा कितना मिलता है। सारी इन्फॉर्मेशन आपको आज के इस वीडियो के अंदर कंप्लीटली बताना रहा हूँ। उससे पहले दोस्तों बता दूँ, मैं हूँ लखन और आप देख रहे हैं फॉर यू क्लासेस। हमारे चैनल पर एजुकेशन से रिलेटेड हर छोटी सी बड़ी अपडेट दी जाती है, तो ऐसी और अपडेट के लिए वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन है, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास के Bell Icon को ऑल पे क्लिक जरूर करें। दोस्तों बात करते हैं stenographer क्या है। दोस्तों क्या है कि वो व्यक्ति जो शॉर्ट हैंड की सहायता से किसी व्यक्ति के द्वारा दी जा रही स्पेस को कम समय में उसी प्रकार लिखने की क्षमता रखते हैं, उसे stenographer कहा जाता है। दोस्तों मतलब क्या है कि सामने कोई आदमी बोल रहा है और सामने ये जो stenographer है वो शॉर्ट हैंड से जल्दी से जल्दी typing कर ले, ठीक है ना, उसको बोलते हैं अपन stenographer. जैसे कि न्यायालय, समाचार पत्र, सरकारी संस्थाओं में बोले गए शब्दों को टाइपराइटर की सहायता से तेज़ गति से लिखना होता है। तो मतलब क्या है कि जो स्पीडली लिख सकता है ना, जो typing स्पीडली कर लेता है, उसी को ही अपन stenographer कहा कहते हैं। अब भाई की योग्यता की बात कर लेते हैं तो इसमें नियुक्ति के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्था से आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए और कहीं कहीं ट्वेल्थ पास भी सलाह लेते हैं, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद में यहाँ पर stenographer कैसे बने, इस ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। stenographer बनने के लिए दो चरणों में पूरी प्रक्रिया होती है। पहले चरण में इसके अंदर आपको स्टेनो typing सीखना होता है। typing सीखने के लिए आपको पॉलिटेक्निक या आईटीआई संस्थान में प्रवेश प्राप्त कर सकते हैं। आप निजी संस्थान से भी typing सीख सकते हैं, परंतु वह सरकार द्वारा मान्य मान्यता प्राप्त होना चाहिए। और दूसरे चरण में, इस चरण में आपको स्टेनो typing सीखने के बाद इससे गति को बढ़ाना होगा। आपकी typing स्पीड हिंदी भाषा में 80 शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में भी 80 शब्द प्रति मिनट होने चाहिए। stenographer पद पर चयन के लिए typing मुख्य भूमिका निभाती है। तो दोस्तों stenographer बनने के लिए आपको सबसे अच्छी बात है कि आपको typing सीखनी पड़ेगी और दूसरे चरण के अंदर आपकी typing स्पीड है वो 80 शब्द हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही 80 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों, तब आप stenographer बन सकते हो। अब तैयारी कैसे करनी है भाई, खुली बात है, एग्ज़ाम तो देना पड़ेगा गवर्नमेंट का, तो उसके अंदर सिर्फ ये थोड़ी स्पीड का और भी सारे कुछ पर्सन आते हैं, सब कुछ होता है। तो आपको तैयारी कैसे करनी है उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूँ।
तो देखो, stenographer बनने के लिए आपको कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा को उत्तीर्ण करना होगा। इसके लिए आप इस प्रकार तैयारी कर सकते हैं। परीक्षा की तैयारी के लिए आपको सबसे पहले कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षा का पाठ्यक्रम और परीक्षा पैटर्न को समझना होगा। दोस्तों, आपको बता दूँ, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम को, जो गवर्नमेंट एग्जाम होता है उसको क्रैक करने के लिए आपको दो चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए। पहला, परीक्षा का पैटर्न क्या है और दूसरा, उसका सिलेबस क्या है। अगर ये दोनों आपके पास में नॉलेज नहीं है तो आप क्रैक नहीं कर सकते। तो ये अच्छे अच्छे अपन पहले देख लेते हैं। देखो, जनरल इंटेलिजेंसी और रीजनिंग, सामान्य जागरूकता, अंग्रेजी भाषा और कम कॉम्प्रिहेंशन, ये अपने जो सिलेबस के अंदर आने वाले हैं। आपको इन विषय का सही से अध्ययन करना होगा। यदि आप परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाते हो तो आपको typing टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो पहले आपको एग्ज़ाम देना होगा। एग्ज़ाम क्लियर होने के बाद में ही आपका जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है typing, उसके लिए बुलाएगा। यदि आप typing typing टेस्ट में उत्तीर्ण हो जाते हो तो आपको stenographer पद के लिए नियुक्ति पत्र जारी कर दिया जाता है। पूर्व में आयोजित होने वाली परीक्षा के प्रश्न पत्र को दोस्तों, कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको उसके पहले पाँच एग्ज़ाम हुए ना, उनका जो प्रश्न पत्र लेके आ जाना है, या फिर मतलब आपको बहुत सारी ऐसी सीरीज़ मिल जाती है जो आपको खरीद के लानी है और उसको तैयारी अच्छे से कर लेनी है। अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट भाई की salary, पैसे कितने मिलते हैं। तो बात करें stenographer का वेतन होता है पाँच हज़ार दो से दो सौ से बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे होता है छब्बीस सौ रुपये, दो हज़ार छः सौ रुपये के मध्य होता है। दोस्तों, हमने यहाँ पर आपको stenographer के विषय में जानकारी उपलब्ध करवा दी है। फिर भी दोस्तों कोई डाउट वगैरह रह जाता है तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पर जाके मुझे फॉलो करके मैसेज डाल देना, जो मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई दे दूँगा। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल पर एजुकेशन से रिलेटेड आपको बहुत सारी अपडेट दी जाती है। ऐसी और अपडेट के लिए वीडियो के नीचे लाल कलर बटन है, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास के Bell Icon को दबा लेना। छोटी बड़ी अपडेट टेलीग्राम चैनल पर भी देता रहता हूँ, वहाँ पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे, जिनसे उनको भी इसके बारे में कुछ अच्छे से पता। छोटी साथ तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।